जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो, बिहार SSC इंटर लेवल वाला जो है इसका Date Extend हो गया है और थोड़ा बहुत नहीं, एक महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। इससे आपको कितना फ़ायदा है और नुकसान है ये तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे ही, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर जो मैं अगर देखूँ तो हाँ, आपको फ़ायदा है, कंपटीशन ज़रूर बढ़ गया है, लेकिन जो सीरियस एस्पिरेंट हैं उनके लिए यहाँ पे फ़ायदे की बात है। दूसरा, यहाँ पे आपको देखिए चार पोर्शंस में ये जो एग्जामिनेशन इसका सिलेबस डिवाइड किया गया है, मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस और साइंस। अगर आप इसी पोर्शन में इसी तरीके से अगर आप तैयारी करते हैं तो I don't think so कि आपको ज़्यादा तकलीफ़ होगी। अगर आप इस तरीके से तैयारी नहीं करिएगा आपको तकलीफ़ काफ़ी होगी। पहले बात करते हैं फ़ायदा क्या है और फिर बात करेंगे नुकसान क्या है, ठीक है। तो देखिए, अगर हम लोग फ़ायदे की बात कर लें, यहाँ पे सिंपल सा एक क्राइटेरिया आपको समझना है। फ़ायदा में यहाँ पे आपको देखिए फ़ायदा ही फ़ायदा है। अगर फ़ायदे की हम लोग बात कर लें, यहाँ पे देखिएगा पहला जो आपका यहाँ पे जो फ़ायदा होता है, ठीक है, पहला जो आपका यहाँ पे फ़ायदा होगा, ये फर्स्ट जो यहाँ पे आपको फ़ायदा होगा वो होगा आपको टाइम ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है। पहला यहाँ पे फ़ायदा आपको ये होगा कि टाइम आपको काफ़ी एक्स्ट्रा मिल रहा है। अब इस एक्स्ट्रा टाइम के साथ आपको ज़्यादा तैयारी करने का बेहतर मौका मिल रहा है। दूसरा यहाँ पे आपको फ़ायदा ये होगा कि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है, अच्छे से जो सिलेबस में पूरा जो सब कुछ बताया गया है, जो लिखा गया है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आप सब कुछ धुआंधार तरीके से तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ फ्री यूट्यूब चैनल्स भी हैं जो कि बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग, यानी कि मैथ और रीजनिंग की क्लासेस उनकी ऑलरेडी चल रही है और बेहतरीन तरीके का क्लासेस चल रहा है। आप लोग अगर ज्वाइन नहीं किए हैं या तो अगर आप लोग अभी तक वहाँ से पढ़ाई स्टार्ट नहीं किए हैं, डेफिनेटली कर लीजिए ज्वाइन, ठीक है। दूसरा, यहाँ पे मैं आपके साथ एक और चीज़ शेयर करना चाहूँगा, हमारे चैनल पे भी यानी Mission Competition के ऊपर भी आपके लिए Telegram Channel पे Telegram Channel स्टार्ट किया गया है, जिसमें कि आपको डेली के टारगेट्स दिए जाते हैं। संडे टू संडे जो डेली टारगेट है उसका प्रैक्टिस करवाया जाता है। और साथ ही साथ अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं उनके नोट्स भी आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो I hope so अगर आप लोग चाहें उसके साथ जुड़ सकते हैं, आपको उससे काफ़ी फ़ायदा ही मिलेगा। तीसरा जो आपको यहाँ पे अगर हम फ़ायदे की बात कर लें, ठीक है, थर्ड यहाँ पे जो आपको फ़ायदा मिल रहा है, आपके जितने भी अगर सर्टिफिकेट्स कुछ भी अगर फंस रहे हैं, ठीक है, ठीक है, तो वो सब कुछ आप लोग इस 30 दिन के अंदर में व्यवस्थित कर सकते हैं, सब कुछ जगह पे ला सकते हैं। यानी आपका एनसीएल हो, ओबीसी हो, या तो फिर आपका जो यहाँ पे एक टाइपिंग सर्टिफिकेट जो यहाँ पे मांगा जा रहा है, ये टाइपिंग सर्टिफिकेट हो, ऐसा जो भी है आप इन सब का भी व्यवस्था कर सकते हैं। चलिए, यहाँ तो हमने बात कर लिया कि क्या-क्या आपके फ़ायदे हैं। अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं नुकसान का, है ना, कि आपके जो है यहाँ पे लॉसेज क्या-क्या हैं, ठीक है। लॉसेज की हम लोग बात कर लेते हैं कि आपको कितने इससे लॉसेज हैं। पहला, देखिए कंपटीशन काफ़ी हाई लेवल पे चला जाएगा, काफ़ी हाई लेवल पे। अब जहाँ पे अभी अगर जो 9 तारीख तक का जो डेट था, अगर 9 तारीख तक ही ये फॉर्म रहता, उसी डेट तक अगर टाइम दिया जाता, तो जो अनुमान लगाया जा रहा था लगभग 24 से 25 लाख तक जो है ये संख्या रह सकता था। अब ये एक्सीड कर जाएगा क्योंकि 30 दिन एक्स्ट्रा मिल गया। तो जो बच्चे फंस रहे थे किन्हीं कारणों से, उनका सर्टिफिकेट नहीं था, उनके पास टाइपिंग का सर्टिफिकेट नहीं था, वो सब कुछ अब वो लोग अरेंज करके यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो अब ये जो चीज़ें हैं ये अप्रॉक्सीमेटली देखिए 30 से 32 लाख के आसपास ये संख्या जा सकता है। अब संख्या ये बढ़ने का मतलब है यहाँ पे जो दूसरा आपके साथ नुकसान होगा कि हाई कट ऑफ जाएगा, ठीक है, हाई कट ऑफ जाएगा, कंपटीशन ऑलरेडी बढ़ गया, हाई कट ऑफ जाएगा। यहाँ पे सबसे बड़ा लॉस आपके साथ यही होगा। तीसरा लॉस की अगर हम बात कर लें, ठीक है, थर्ड जो यहाँ पे लॉस की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पहला तो कंपटीशन बढ़ गया, दूसरा हाई कट ऑफ जाएगा, तीसरा यहाँ पे चूंकि ज़्यादा तैयारी का समय मिल गया, ठीक है, ज़्यादा तैयारी का समय मिल गया, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ बोलूँगा कि यहाँ पे अब मैक्सिमम बच्चे जो हैं आपको तैयार मिलेंगे। अब इसके परिप्रेक्ष्य में मैं एक छोटा सा आपको एग्जाम्पल देना चाहूँगा। अगर आप लोग में से बहुत से जो व्यूअर हैं उन्होंने अगर सड़सठवीं का एग्ज़ाम दिया होगा, ठीक है, सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी की मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपने सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का परीक्षा दिया था, आप लोगों को याद होगा सात बार, कितनी बार, सात बार एग्जाम Date Extend हुआ था, ठीक है, एग्जाम Date Extend हुआ था। आप लोगों को अगर याद होगा तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। अब आप बोलिएगा सात बार एग्जाम Date Extend हुआ तो इससे मतलब इसका क्या सरोकार है, बताता हूँ। देखिए यहाँ पे फॉर्म भरने का जो डेट एक्सटेंड हो गया, जाहिर सी बात है एग्जाम डेट भी आपका ऑटोमेटिकली एक डेढ़ महीना आगे चला गया। पहला बात तो यहाँ पे ये है। अब जब एग्जाम डेट आगे चल गया, आपको तैयारी करने का ज़्यादा मौका मिल गया। सड़सठवीं में भी यही हुआ था, बार बार एग्जाम Date Extend होने की वजह से तैयारी करने का स्टूडेंट्स को ज़्यादा मौका मिल गया, बेहतर मौका मिल गया, जिस वजह से बीपीएससी के इतिहास में सबसे ज़्यादा कट ऑफ गया था 113। ये जनरल का कट ऑफ गया था, जो कि आज तक हिस्ट्री में कभी गया ही नहीं था बीपीएससी के, 113 कट ऑफ गया था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं यहाँ पे स्टूडेंट एज ए स्टूडेंट आपको जो एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, अगर आप डेडिकेटेड हैं बिहार SSC के लिए और सचिवालय सहायक के लिए, आपको एक्स्ट्रा टाइम मिल गया, आप इसको बेहतर तैयार कर पाइएगा। पहला तो यहाँ पे आपके साथ ये चीज़ हो गया। दूसरा, आप इसके लिए अलग से प्रॉपर स्ट्रेटेजी बना के जो अलग सब्जेक्ट्स हैं लाइक मैथ, रीजनिंग, इन दो पे आपको खास करके फोकस करना है। 75 नंबर आपके यहाँ से आएंगे और जो 75 नंबर है ये बिल्कुल श्योर शॉट नंबर आपके होंगे। श्योर शॉट नंबर यानी 75 में से आपको टारगेट एटलीस्ट करना है पैंसठ छियासठ, आप जरूर सही बनाएं, पैंसठ से छियासठ कम से कम मैं बोल रहा हूँ, तब आपका डेफिनेटली रिजल्ट रहेगा। बाकी जीके जीएस सभी पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़िएगा, दूसरे ही पढ़ेंगे, लेकिन आपको अलग बनाएगा ये रीजनिंग और मैथ ही, क्योंकि रीजनिंग और मैथ हर स्टूडेंट का अच्छा नहीं होता और जिनका अच्छा होता है उनका रिजल्ट ज़रूर लेके आता है। तो यही कुछ फ़ायदे हैं और कुछ नुकसान हैं इस Date Extend होने की वजह से। आपको इसमें क्या लगता है, आपका इससे प्रॉफिट है या लॉस है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।